नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ कि जब भी आप कोई नर्सरी देते हो तो उसके लिए आप डूम, घर या shed आप कुछ भी कह सकते हो, तो उसको बनाने के क्या फ़ायदे होते हैं और वो आप कब कब उसको जो है बना सकते हो और उसको किस तरीके से आप बना सकते हो, तो उसी के ऊपर आपको आज फुल डिटेल में वीडियो मिलेगी। आप लास्ट तक ज़रूर देखें कि आपको किस तरीके से जो है अच्छे तरीके से अपनी नर्सरी तैयार कर सकते हो। तो इसमें मैं आपको बेड तैयार करने की विधि बताऊंगा पूरा कि जिससे कि आपकी नर्सरी जो है भले ही बरसात हो, गर्मी हो, सर्दी हो या कोई भी सीज़न हो, तो उसमें आप अच्छे तरीके से जो है जर्मिनेट कैसे कर सकते हो। तो सबसे पहले तो दोस्तों आप जो है नर्सरी के लिए बेड जो है दो तरह से बना सकते हैं और दो टाइम पे बना सकते हैं। एक तो आप ऐसे ही बना सकते हैं जैसे आप बीज जो है बेड पे डालते हो, उसके बाद जैसे बोरे वगैरह बिछाते हो, पानी डाल देते हो, तो उसके बाद तुरंत बाद आप जो है उसके ऊपर डूम बना सकते हो। ये तो रह गया आपका पहला तरीका। उसमें थोड़ी दिक्कत आती है क्योंकि उसके बाद आपको पानी देना होता है और वो ज़्यादातर आपका जो रहता है वो गर्मियों में या फिर आप कभी भी बना सकते हो उसको, तो उसमें थोड़ी दिक्कत आती है पानी देने में। तो उसके बाद मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि जैसे ही आप जो है आपकी नर्सरी अंकुरित होने लग जाती है, लगभग हर एक जो भी आपकी नर्सरी रहती है वो चार से पाँच दिनों के बाद अंकुरित होना स्टार्ट हो जाती है, कुछ जो है सात से आठ दिन लेती है। तो उस टाइम के अकॉर्डिंग आप देखते जाओगे कि जब आपकी नर्सरी अंकुरित होना स्टार्ट हो जाती है तो उसके बाद जो है आप डूम जो है लगभग शाम के वक्त ही बनाएंगे, क्योंकि शाम के वक्त ही आप जो है अपना जो भी अपनी बोरा वगैरह बिछाया है उसको हटा लेंगे। जिस तरह से आप वीडियो में देख पा रहे हो कि नर्स, नर्सरी जो है हमारी हल्की हल्की सी अंकुरित हो चुकी है, लगभग शिमला मिर्च और मिर्च की नर्सरी है तो अभी हल्की सी जो है अंकुरित हो चुकी है। हालांकि शिमला मिर्च और मिर्च को जो है थोड़ा ज़्यादा वक्त लगता है, लगभग आठ से नौ दिन अंकुरित होने में लग जाते हैं, सात से आठ दिन लगते हैं। तो उसके बाद जो है हम इसके लिए जो है टहनियाँ लेंगे। तो वो टहनियाँ आप कुछ भी ले सकते हो, जैसे हम मैं जो है चीमू यानी सहतूत की जो टहनियाँ बिल्कुल स्टिक रहती हैं, उनको उनसे अच्छा डूम बनाया जा सकता है, तो उस वो ले रहा हूँ। तो उसके बाद मैं इस तरह से नाप रहा हूँ कि जितना हमारे बेड की जो चौड़ाई रहती है उससे डबल से थोड़ा ज़्यादा मैं जो है टहनी लूँगा, क्योंकि इसके भी बहुत सारे फ़ायदे रहते हैं। ज़्यादा ऊंचा डूम होगा हमारा तो जब आपका पौध जो है बड़ी हो जाएगी, तो ये नहीं कि अभी पौध छोटी है तो उसके अकॉर्डिंग नहीं, हमें बाद के लेके सोचना है कि जब हमारी पौध जो है लगभग आठ से दस दिनों के बाद जो है बड़ी हो जाएगी तो वो ऊपर हमारे जो हमने ऊपर पॉलीथीन डाली होगी तो उसके साथ टच ना हो, क्योंकि धूप लगेगी, बारिश होगी या कुछ भी होगा तो उससे जो है हीट से एकदम से हमारा पौधे की जो पत्तियाँ है गल जाएगी। तो उसके लिए प्रॉपर स्पेस होना चाहिए और हवा जो है क्रॉस करनी चाहिए। तो उस तरीके से जो है हम इसको थोड़ा जो उसके बेड की चौड़ाई से डबल हम जो है टहनी ले लेंगे। आप जो है मैं भी जो है तूत की सहतूत की ले रहा हूँ, तो आप किसी भी चीज़ की ले सकते हो, जो पपलर वगैरह जो भी आपके पास अवेलेबल हो, और बारह महीने अवेलेबल नहीं रहता तो आप बांस का पूरा ले सकते हो। उसको बीच में से फाड़ फाड़ के जो उसको बिल्कुल जो है पतली पतली सी जो है टहनियाँ टाइप उसकी फाड़ सकते हो बांस को, और उसको जो है सेम तरीके से सेम लेंथ में ले सकते हो। तो उसके बाद जो है हम सारी की सारी जितनी भी टहनियाँ रहती हैं उनको बराबर एक एक बराबर साइज़ में जो है काट लेंगे, जितना भी हमारा जो है बेड की चौड़ाई रहती है उससे डबल से थोड़ा ज़्यादा। तो उसके बाद जो है हम इस तरह से हमारे यहाँ से गलत कहा जाता है, तो आपके यहाँ कुछ भी है जिससे भी आप गड्ढा डाल सकते हैं, छेद डाल सकते हैं, तो वो चीज़ ले ली। उसके बाद आप जो है प्रॉपर लगभग प्रत्येक फीट या अगर आपकी ज़्यादा लंबी नर्सरी है तो उसके लिए आप जो है दो फीट का गैप रख सकते हो प्रत्येक डंडे के बीच में। जो भी आपकी टहनी रहती है जिससे भी आपने डूम बनाना है तो उसके प्रत्येक जो है ऐसे अगर आप ज़्यादा ज़्यादा रखेंगे तो एक फीट का डिस्टेंस रख लीजिए, अच्छा रहता है आपके लिए, वो गिरता भी नहीं है, बरसात हो बारिश हो या कुछ भी होता है, हवा चलती है तो उसमें आपकी जो डूम रहता है वो प्रेफर प्रॉपर तरीके से जो है जमा रहता है एक जगह पे। तो वो लगभग हमें ज़्यादा नहीं गाड़ना है इसको, लगभग चार से पाँच इंच तक जो है हम ज़मीन के अंदर जो है गड्ढा डाल देंगे और उस तरीके से हम इसको जो है जो है गड्ढा डालेंगे। और जितने भी हम गड्ढे डालते हैं आमने सामने जो है प्रॉपर एक जो है पैरेलल रो में सामने रखें, एक दूसरे के सामने गड्ढे हमारे होने चाहिए। तो उसके बाद हम इस तरीके से उसमें जो है जितनी भी हमने टहनियाँ ली हैं, लगभग मैं इसमें स्पेस जो है थोड़ा ज़्यादा ले रहा हूँ क्योंकि छोटी है अभी, लगभग मैं डेढ़ या दो फीट डेढ़ फीट के आसपास ले लिया कुछ कुछ इसमें इतना ज़्यादा आपको जो है कोई इंजीनियरिंग नहीं करनी है कि प्रॉपर इतना ही दूरी पे जो डिस्टेंस होना चाहिए। तो ये तो खेती का काम है आपका, इसमें आगे पीछे भी आपका चल पड़ता है, तो इतना जो है मैं नहीं करता। इस तरीके से आपने धीरे धीरे उसको बेंड करते जाना है। और दूसरा जहाँ पे आपने सेम टू सेम सामने पैरेलल, मतलब उसकी बिल्कुल सामने जो आपने गड्ढा डाला होगा उस छोटा सा, तो उसमें आप जो है दूसरा सिरा इसका इस तरह से तरीके से उसमें बेंड करके धीरे धीरे डाल देंगे। इससे आपका एक बिल्कुल डी आकार का जो है जो है शेप बन जाएगी। इस तरीके से आप सारे के सारे डंडे आमने सामने जो है डालते जाएंगे और धीरे धीरे पूरे का पूरा आप देख पा रहे हो कि अच्छा देखने में भी लग रहा है। उसको थोड़ा थोड़ा हम इस तरीके से मिट्टी से दबा देंगे ताकि वो, क्योंकि आपको पता है नर्सरी के आसपास की आपकी ज़मीन थोड़ी जो है नमीदार रहती है, तो उसमें उसका निकलने का ख़तरा रहता है स्टार्टिंग में। एक बार बेंड पड़ जाता है तो उसके बाद वो जो है निकलने में इतनी खासी दिक्कत नहीं आती, बाद में फिर अच्छे तरीके से वो जम जाता है। दो चार दिन में अपने आप, एक दो दिन में वो जम जाता है, जैसे पानी और लगता है या मिट्टी सेट होती जाती है तो वो जम जाता है। तो उस इस तरीके से हमारा ये देखिए एक तरीके से बेड सेट हो चुका है। उसके बाद हम एक लंबी सी टहनी लेंगे और उसके ऊपर जो ऐसे परे पूरा का पूरा जो है इसको जो है बांध लेंगे। इससे ये होगा कि हमारा जो हम इसके ऊपर जो पॉलीथीन डालेंगे वो बीच में से बीच नीचे को झुकेगी नहीं, जैसे बारिश होगी या बीच में से इसको ज़्यादा हवा चलेगी या कुछ भी हो सकता है कभी भी, क्योंकि नर्सरी हम पूरा साल कुछ ना कुछ चीज़ की देते ही रहते हैं। तो उसमें जो हर सिचुएशन रहती है, हर मौसम रहता है, उसके अकॉर्डिंगली हम जो है डूम को बना लेते हैं, क्योंकि प्रकृति है, कुछ भी पता नहीं चलता कि आज बारिश है, कल धूप है, परसों क्या होता है, आंधी तूफान चलता है, कुछ भी कुछ पता नहीं चलता। तो उसके अकॉर्डिंगली जो है हम पहले ही प्रॉपर वे में जो है अपनी सेटिंग जो है उसको कर रखते हैं। तो इस तरीके से हम लास्ट में ज़्यादा इसको चौड़ा नहीं छोड़ेंगे क्योंकि पॉलीथीन हमारा फटने का डर रहता है। तो लास्ट के कोने जो है हम उनको थोड़ा खुरदरा सा रखेंगे या फिर गोल आकार में रखेंगे, ज़्यादा नुकीले उनको नहीं रखेंगे। तो उसके बाद हमारा जो है बांधने का काम आ जाता है। तो इस पूरे के पूरे सभी टहनी के साथ हम इसको बांधेंगे ताकि ये इधर उधर ना खिसके और इससे हमारे जो डूम बन रहा है, सेट बन रहा है, उसका जो नींव है वो मजबूत हो जाएगी। प्रत्येक टहनी के साथ हम बांधेंगे तो वो प्रॉपर तरीके से एक बैलेंस बनाएगा, चारों तरफ से मजबूती के साथ अच्छी पकड़ मिलेगी। तो इस तरीके से हम जो है इसको पक्की गांठ देते जाएंगे। शायद जो साइड के आपके रहते हैं, जो ऊपर का हमने डंडा लगाया है, टहनी लगाई है, उसके जो सिरे हैं बिल्कुल भी नुकीले नहीं छोड़ने, रत्ती भर भी। अगर नुकीले रह जाते हैं, अगर आपका बांस है तो उसमें नुकीलापन रह जाता है, क्योंकि मैंने देखा है बहुत ज़्यादा हमारा जो है वो पॉलीथीन फट जाता है, क्योंकि हम पॉलीथीन जो है आगे को भी यूज़ करते हैं फर्दर, हमारा वन टाइम यूज़ नहीं रहता है, क्योंकि हो सकता है आप कोई भी पॉलीथीन लेते हैं, ज़्यादातर ये लेना कि बिल्कुल ट्रांसपेरेंट पॉलीथीन नहीं लेना है ज़्यादातर, क्योंकि उससे धूप की किरणें अंदर चली जाएंगी, आपकी नर्सरी जो है वो ख़राब होने का डर रहता है। क्योंकि डूम हम इसलिए बनाते हैं क्योंकि आपके बीज जो है एक समान कभी नहीं लगते। आपको पता है कि बीज कुछ आज अंकुरित हो जाते हैं, कुछ बड़े हो जाते हैं, तो हमें ऊपर से जो भी रखा होता है, ढका होता है, वो हटाना पड़ता है, क्योंकि धूप की किरणें पड़ती है उससे ख़राब हो जाता है, बारिश पड़ती है उससे ख़राब हो जाता है हमारा बीज। तो उसके उससे लिए जो है हम ऊपर से डूम बनाते हैं, जो कि पॉलीथीन हमारा जो भी रहता है थोड़ा सा पूरी तरह से जो है ट्रांसपेरेंट नहीं होना चाहिए, थोड़ा थोड़ा सा धुंधला होना चाहिए, ताकि उसमें थोड़ी हवा भी जाती रहे, और हवा तो साइड से आप थोड़ा स्पेस छोड़ेंगे उसके अंदर थोड़ी लाइट जाती रहे, मतलब डायरेक्ट सनलाइट उसमें नहीं जानी चाहिए। तो उससे आपका बीज जो है बिल्कुल सूख जाएगा, एकदम से आपका बीज अंकुरित हो रहा होता है। आपने आपको पता है उसके ऊपर ज़्यादा मिट्टी नहीं डाली जाती, क्योंकि ज़्यादा मिट्टी डालने से भी आपका बीज में जो है जर्मिनेशन में इफेक्ट पड़ता है। तो उसमें हल्की हल्की सी धूप जाएगी, अगर एकदम से डायरेक्ट धूप पड़ती है तो आपका बीज अंकुरित होता होता वो सूख जाता है। उसको प्रॉपर पानी, आपको पता है दिन में आप पानी नहीं दे सकते, सुबह पानी देते हो या शाम को पानी देते हो। तो उस तरीके से हमें एक देख लिए धागा एक जो है नीचे से बांधेंगे उसको चारों तरफ से, इससे भी हमारी जो मजबूत पकड़ बनेगी सारी टहनियों के बीच में, और जो हमारा जो रहता है, जो भी हम ऊपर से पॉलीथीन डालेंगे वो अंदर नहीं घुसेगा, क्योंकि साइड के कोने ऐसे रहते हैं कि अंदर भी घुस सकते हैं। मैं बिल्कुल नीचे से लगा रहा हूँ क्योंकि मेरा बेड जो है वो थोड़ा छोटा है। अगर आपका बेड थोड़ा ज़्यादा चौड़ा है तो आप इसको जो है लगभग चार से पाँच इंच जो है ऊपर इस तरीके से धागा बांध देंगे। इससे ये होगा कि आपका जो पॉलीथीन रहता है वो अंदर नहीं झुकेगा, आपकी नर्सरी को जो है ख़राब नहीं करेगा, क्योंकि वो अंदर को झुकाव लेगा, आपकी नर्सरी ऊपर को बढ़ेगी, क्योंकि ये जो है डी आकार में थोड़ा सा जो है फ़र्क पड़ जाता है। तो बीच में से मैं इस तरीके से इसमें जो है धागा बांध लूँगा, क्योंकि थोड़ी मैंने जो मैंने आपको पहले भी बताया था कि लगभग डेढ़ से दो फीट कहीं पे मैंने डिस्टेंस ले लिया, लगभग डेढ़ फीट का डिस्टेंस लिया। तो बीच में मैं चाहता हूँ कि कम से कम जो है स्पेस रहे, ताकि मेरा जो पॉलीथीन है अंदर को उसका झुकाव कम से कम हो। तो मैं बात कर रहा था कि आपकी नर्सरी जैसी गर्मियों के दिनों में आपको दिक्कत आती है कि जर्मिनेट नहीं होती, उसके लिए आप डूम बनाना आपका ज़रूरी रह जाता है। और बात करते हैं बरसात में, तो आपको ये बनाना बहुत ही ज़रूरी रहता है, क्योंकि बारिश कभी भी आ जाती है। आपका जो एक तो बेड आपका थोड़ा जो है ज़मीन से पाँच से सात या एक फीट ऊंचा होना चाहिए, जिससे कि पानी जो है प्रॉपर हो। इस तरीके से उसके बाद जो है इसके ऊपर जो है पॉलीथीन ढका लेंगे। और बात रही आपकी सर्दियों के मौसम में जब टेम्परेचर डाउन होता है तो डूम बनाने से आप चारों तरफ से उसको जो मिट्टी से ढक लेंगे, उसको एयर टाइट कर लेंगे, तो उससे जो है अंदर प्रॉपर जो है गर्माहट बनी रहेगी, आपकी नर्सरी जो है जल्दी उसमें जर्मिनेट करेगी, आपका बीज जो है जल्दी अंकुरित होगा। और बात करें कि आपकी गर्मियों में, गर्मी में आपको मैंने पहले ही बता दिया कि आपको उसमें जर्मिनेट करने में बहुत इफेक्ट पड़ता है। और ख़ास बात ये कि अगर आपके यहाँ पाला नहीं पड़ रहा है, अगर पाला पड़ रहा है तो रात को भी इसको ढक के रखें, अगर पाला नहीं पड़ रहा है तो आप इसको जो है रात को डेली हटा दिया करें। मौसम पहले देख लें कि बारिश का ना हो, बारिश से आपकी नर्सरी एकदम से ख़राब हो जाती है, मिट्टी लगती है ज़मीन पे, आपको पता है बहुत ऊपर से बारिश आती है तो वो एकदम से ज़मीन पे गिरती है, ज़मीन से मिट्टी उछलती है आपकी नर्सरी के जो भी पौधा है उसकी पत्तियों में लगती है और आपकी उसमें बेल्ट ब्लाइट लग जाती है, या आप कुछ भी कह सकते हो ड्रॉप जो होता है उससे आपकी पूरी नर्सरी ख़राब हो जाती है। तो ऐसा ना करें, तो आप रात को इसको हटा सकते हैं। अगर आपका मौसम साफ़ रहता है तो रात के वक्त पानी देने के बाद इसको हटा लें। आप एक दिन पानी दे के एक दिन छोड़ के पानी दे सकते हैं। इस तरीके से आप देख पा रहे हैं कि पीछे हमने पूरा का पूरा जो है पॉलीथीन इसको ढका दिया है। हालांकि मेरा पॉलीथीन थोड़ा बड़ा था तो मैंने डबल करके इसको लगा लिया, क्योंकि ये पिछली मेरी नर्सरी का बचा हुआ है, बड़ी जो नर्सरी दी थी। तो एक तरफ से हम इसको स्पेस छोड़ देते हैं क्रॉस वेंटिलेशन के लिए, और बाकी के दो तीन साइड जो है हम इसको ढक लेंगे ताकि इसमें अंदर अंदर हवा भी जा सके। हालांकि सर्दियों के मौसम में हम इसको पूरी चारों तरफ से जो ढक लेते हैं ताकि जो अंदर प्रॉपर गर्मी रहे वो बनी रहे। और जैसे हमारी नर्सरी लगभग चार से पाँच दिन की हो जाती है, जब बड़ी हो जाती है थोड़ी, तो उसको हम क्रॉस वेंटिलेशन के लिए दोनों तरफ से जो जो है पॉलीथीन को हटा देते हैं। आज देखिए इस तरह से हमारा डूम बन चुका है। अगर कोई सवाल सुझाव रहता है दोस्तों कमेंट कर ज़रूर करें। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दें, अगर आप चैनल पर नए हो तो Subscribe ज़रूर करें। अपना मूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। और दोस्तों अगर आप इससे पिछला पार्ट देखना चाहते हैं कि नर्सरी हमने किस तरीके से यहाँ तक लेके आए, इसको तैयार की, तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक जा लिंक में जाके इसका पहला पार्ट ज़रूर देख सकते हैं। तो इसी।